नमस्कार दोस्तों, विंडोज़ 11 के सीरीज़ में आपका स्वागत है। मैं हूं दीप और आज हम लोग सीखेंगे कि कैसे विंडोज़ 11 पीसी को रीसेट करते हैं। आगे बढ़ने से पहले रीसेट होता क्या है उसको जरा समझ लेते हैं। तो रीसेट का मतलब होता है फिर से या नए सिरे से सेट करना। मतलब अगर हम विंडोज़ 11 को रीसेट कर रहे हैं, इसका मतलब है कि विंडोज़ 11 को दोबारा से हम इंस्टॉल करने वाले हैं विथ कुछ कंडीशन कि क्या हम अपना पर्सनल फाइल रखना चाहते हैं या फिर सब कुछ डिलीट करना चाहते हैं। चलिए शुरू करते हैं। सो क्लिक स्टार्ट, फिर सेटिंग्स, यहाँ सिस्टम में ही रिकवरी, ये रहा reset this PC and click reset PC. यहाँ दो ऑप्शन है, पहला आपका पर्सनल डेटा को रहने दें और दूसरा सब कुछ डिलीट कर दें। तो जैसा आपका रिक्वायरमेंट हो उसी हिसाब से कीजिएगा। ध्यान दीजिएगा यहाँ सी ड्राइव का बात हो रहा है जिसमें कि विंडोज़ इंस्टॉल्ड है। मैं कीप माय फाइल्स को सेलेक्ट करूंगा क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मेरा पर्सनल डेटा डिलीट हो, जैसे मेरा फोटोज़, डॉक्यूमेंट्स, वीडियोज़ एटसेट्रा। फिर यहाँ दो ऑप्शन है, पहला क्लाउड डाउनलोड और दूसरा लोकल इंस्टॉल। क्लाउड डाउनलोड में विंडोज़ ऑनलाइन डाउनलोड होगा जो करीब चार जीबी का होगा, फिर वो इंस्टॉल होगा। इसे बेटर है कि लोकल इंस्टॉल, जिसमें कि मेरे ही पीसी से विंडोज़ दोबारा इंस्टॉल होगा। सो क्लिक लोकल रीइंस्टॉल। यहाँ ये बता रहा है कि सारा एप्लीकेशन अनइंस्टॉल हो जाएगा और डिफ़ॉल्ट जो विंडोज़ के साथ आया था वही सब इंस्टॉल रहेगा और विंडोज़ इसी पीसी से री इंस्टॉल होगा। सो क्लिक नेक्स्ट। एक बार फिर से आपको बताएगा कि रीसेटिंग से क्या-क्या प्रभाव पड़ने वाला है आपके पीसी में। जैसे कि विंडोज़ का सेटिंग्स डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, पर्सनल फाइल्स डिलीट नहीं होगा जैसा मैंने सेटिंग चूज किया था, विंडोज़ दोबारा इसी डिवाइस से इंस्टॉल होगा, सारा ऐप्स और प्रोग्राम रिमूव हो जाएगा। रिमूव होने वाले एप्लीकेशन को देखने के लिए view apps that will be removed पे क्लिक करके आप देख सकते हो। और ये रहा वो ऐप्स। बैक पे क्लिक करते हैं और रीसेट पे क्लिक कर देते हैं। अब बस हमको इंतज़ार करना है। इस बीच आपका कंप्यूटर दो तीन बार रीस्टार्ट होगा। वीडियो को मैं फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ। फाइनली हो गया कंप्लीट। जो भी ऐप रिमूव हुआ था उसका एक H T M L file desktop पे आ जाएगा, तो आप देख सकते हो कि क्या-क्या एप्लीकेशन रिमूव हुआ था। वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलें और हाँ, वीडियो को शेयर करें ताकि इन्फॉर्मेशन दूसरे तक पहुंचे। And please subscribe my channel. मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।